नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई एजुकेशन चैनल, अजे आपडे नीट 2020 क्वेश्चन पेपर स्वाल करीशू, चालो तो आपडे क्वेश्चन डिसकस करिए अजे पेश्चन जे छे, के प्लेटीनम इलोक्टोर्ड नो उप्योग करी, मतलब के प्लेटीनम विद्यूत द्रोव नो उप्योग करी ने, मंद सल्फरीक एसीड नो विद्यूत विभाजन करता, एनोड पर निपज प्राप्त थाए छे, जे कही छे, आपने ख्याल छे के व मतलब के H2SO4, सल्फरीक एसीड ने आपने H2SO4 कहिये छे, परन्तु मंद सल्फरीक एसीड नो मतलब क्या अंदर H2O पन मिस्र छे, हवे ही H2SO4 अने H2O ने तोडबा मां आवे, मतलब के हिया थी 2H प्लस छुटू पड़ से, अने ही थी SO4 माइनस 2, तो सल्फूरीक एसीड आवी रितना छुटू पड़े छे, तो 2H प्लस जे छे, ते positive हुआ थी ते केथोड तरब जाशे, अने केथोड तरब जाए अटले आपने ख्याल छे रिडक्शन थासे, तो 2H प्लस जे छे, ते बे इलोक्टोन स्विकार से, अने H2 मा कनवर्ट पाम से, हवे महत्वनी वस सुचे के तेना रिडक्शन पोटेंशल, आपने ख्याल छे, तेनी वेल्यू जे छे रिडक्शन पोटेंशल नी 0 होई छे, एवी रिते पाणी नू पन विद्युदिभाचन शक्क्या बने, अने पाणी नू पन रिडक्शन थाई शके छे, तो पाणी नू रिडक्शन जिकार्श है और यहीं H2 गेसिस मां कन्वर्ट पाम से साथे साथे 2OH माइनस मां रुपान तरन पाम से ओके बरावत प्रक्रिया ने आपड़े बैलेंस करिये जू H2 गेस 2OH माइनस चे तो हीं हवे तेना रिडक्षन पोटेंशनल नी वेल्यू आपड़े जूई है तो आपने ख्याल चे माइनस 0.83 सम्थिंग चे तो हीं तमें जूओ तो केथोड उपर तो आपने शू मलवानू चे 0 वेल्यू केम कान की रिडक्षन पोटेंशनल नी वेल्यू माइनस 0.83 अने 0 वा 0 मोटी वेल्यू हो थी आपने ही केथोड उपर तो H2 प्राप्त थसे परन्तु अहीं तो आपने पुछेलू चे एनोड उपर शू प्राप्त थाए तो एनोड उपर SO4-2 अने पाणी इबन्ने नू ओक्सिडेशन थाए शू बनेशे O2 ओके O2 प्राप्त थाए छे ही तमें 1 वाइ 2 O2 पन लखी शकोँ छो साथे साथे 2 इलोक्तोन मुक्त थाशे ओके अने एहीं तमें जूओ तो 2 H प्लस पन मुक्त थाशे मतलब कहीं आपने एनोड उपर O2 प्राप्त थाशे तो ही एनोड उपर O2 गेस होए ओक्सिजन वाई इस राइट आंसर थेंक्यू सो मच आज चैनल ने सब्सक्राइब करो